हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बढ़िया हैं, मस्त हैं, स्वस्थ हैं, पॉजिटिव हैं, अच्छी चीजों को अट्रैक्ट कर रहे हैं, मैनिफेस्ट कर रहे हैं, अपना ढेर सारा ख्याल रख रहे हैं, अपने से ढेर सारा प्यार कर रहे हैं। तो गाइस आप सभी का welcome है Lovers Tarot Guidance में। तो जैसे कि आप लोग देख रहे हैं, आज मैं आप लोगों के लिए tarotcardreading लेके आई हूँ और आज की रीडिंग का टॉपिक है आपके क्रश आपको लेकर क्या सोच रहे हैं, कैसा महसूस कर रहे हैं, हम ये देखने वाले हैं, ठीक है। तो गाइस अगर आप पहली बार चैनल पे आए हैं, सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिएगा, ताकि जब कभी मैं क्रश पर रीडिंग डालूं आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। और लाइक कमेंट शेयर भी जरूर कीजिएगा रीडिंग को उनके साथ जिन्हें भी इस रीडिंग की नीड है, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं क्रश पर रीडिंग। आपको फोकस करना अपने क्रश के ऊपर, उनका नाम ले सकते हैं, फेस विजुलाइज कर सकते हैं। यूनिवर्स divine एंजल्स गाइड कीजिए मेरे व्यूअर्स के क्रश मेरे व्यूअर्स को लेकर क्या सोच रहे हैं, मेरे व्यूअर्स के क्रश मेरे व्यूअर्स को लेकर क्या सोच रहे हैं। यहाँ पर है प्रोजेक्शन, यहाँ पर है पॉलिटिक्स, हम्म, यहाँ पर है इनर वॉइस, यहाँ पर है द बर्डन, ओके, यहाँ पर है द क्रिएटर, हम्म, ओके, यहाँ पर है इंटेंसिटी, ठीक है, बॉटम से है राइटनेस, ओके। तो मुझे यहाँ पर सेवन नंबर बहुत ज्यादा रिफ्लेक्ट हो गया है, आपके क्रश का हो सकता है या आपका हो सकता है, सेवन नंबर, सिक्सटीन नंबर या ट्वेंटी फाइव नंबर, ठीक है, आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है। नाइन नंबर भी दिख रहा है, सिक्स नंबर भी दिख रहा है और टू नंबर भी दिख रहा है। टू, थर्टीन, इलेवन, ट्वेंटी, ओके, और यहाँ पर ट्वेंटी एट, ट्वेंटी नाइन, ठीक है, सिक्स नंबर, फिफ्टीन नंबर, यहाँ पर मुझे ट्वेंटी सिक्स नंबर और ट्वेंटी फोर नंबर भी इंपॉर्टेंट दिख रहा है। यहाँ पर नाइन है, एटीन है, ट्वेंटी या ट्वेंटी सेवन, ओके, ये आप लोग के लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है। बर्थ का हो सकता है, आपका या आपके क्रश का, कैसे भी इंपॉर्टेंट हो सकता है। या तो चलिए क्लियरफाई करते हैं कार्ड्स को ताकि मैं आपको अच्छे से बताऊं, ठीक है। गाइस ये ऑल zodiac साइन रीडिंग होती है तो परेशान नहीं होना है zodiac साइन को लेकर, ठीक है, पर मुझे दिखेंगे मैं आपको जरूर बताऊंगी। प्रोजेक्शन का कार्ड क्यों है यूनिवर्स, यहाँ पर प्रोजेक्शन का कार्ड क्यों है? The star. देखो आप और आपके क्रश एक जैसा महसूस करते हैं एक दूसरे को लेकर। आपको भी ऐसा लगता है कि कितनी दूरी है उनसे आपकी, और उनको भी यही फील होता है कि आप दोनों कितने दूर दूर रहते हो। अम, दूरी भी है। देखो दूरी ऐसा नहीं कि अगर आप साथ में काम कर रहे हो, साथ में मिल पाते हो। देखो कुछ लोगों के लिए तो या तो लॉन्ग डिस्टेंस कनेक्शन है, सोशल मीडिया के थ्रू आप कनेक्टेड हो, कुछ लोगों के लिए हो सकता है, नहीं तो आप लोगों के बीच में एक दूरी तो है, भले काम करते हो, मिल पाते हो, देख पाते हो, पर एक दूरी है जो एक्सप्रेस नहीं कर रही है, जहां पर फीलिंग्स हो सकता है एक दूसरे से हिंट के द्वारा एक्सप्रेस करा हो, पर एक जो मुंह से बोलना होता है, जो कंफर्म होता है, जो प्रपोजल होता है, वो तो नहीं हुआ है, ठीक है। या कहीं ना कहीं ये आपसे काफी पॉजिटिव फील करते हैं, एक पॉजिटिव एनर्जी की तरह हो आप इनके लिए, ठीक है। ऐसा दिख रहा है। The star का कार्ड है, आपको काफी हाईली रिगार्ड्स में देखते हैं, एट द सेम टाइम आप भी इनको हाईली रिगार्ड्स में देखते हो। आप भी सोचते हो कि यार हम्म बंदे में बात तो है या बंदी में बात तो है, सोचते हो नहीं सोचते हो? ऐसे ही आपके क्रश भी सोचते हैं कुछ तो बात है उसमें। और कहीं ना कहीं दोनों ही आप भी चाहते हो कि ये आपकी लाइफ में आए, आपको प्रपोजल दे, आपके साथ कनेक्शन में आए, और ये भी कहीं ना कहीं चाहते हैं। क्यों? क्योंकि आप दोनों मैनिफेस्ट कर रहे हो। देखो ये मुझे स्ट्रांग पर्सनैलिटी वाले दिखते हैं, मुझे यहाँ पर साइकिक दिखते हैं, ये पावरफुल हो सकते हैं, काफी ज्यादा इंट्यूटिव, हाँ समझदार है, बेसिकली काफी ज्यादा समझदार इंसान है ये, ठीक है। या आप भी समझदार हो, ऐसा नहीं है <laughs> आप भी समझदार हो, ये भी समझदार है। कहीं ना कहीं एक दूसरे को पाने की होप है कि हाँ चलो कभी तो ये मुझे प्रपोज करेगा, आपको भी ऐसा लगता है या करेगी। और एट द सेम टाइम ये भी सोचते हैं कि हाँ कभी तो हम रिलेशनशिप में आएंगे, मतलब सोचते एक ही जैसा हो आप दोनों, ठीक है। भले ही उस तरीके से एक्सप्रेस कर पाते हो या नहीं कर पाते हो, दूर दूर से देखना बहुत है, एक दूसरे को नोटिस करना, देखना, एक दूसरे को देख के स्माइल करना, या फिर नहीं भी स्माइल करते हो ना, अंदर ही अंदर स्माइल तो होती है <laughs> ठीक है। पॉलिटिक्स का कार्ड क्यों है यूनिवर्स यहाँ पर, गाइड कीजिए, पॉलिटिक्स का कार्ड क्यों है यहाँ पर? है टेन ऑफ पेंटिकल्स, तो मुझे ऐसा दिख रहा है ना, देखो हाँ फैमिली या फ्रेंड्स इनके मुझे थोड़े से पॉलिटिकल टाइप लगते हैं, या तो पॉलिटिकल इनकी फैमिली पॉलिटिक्स में है, ठीक है, पॉलिटिक्स में कोई है, किसी कोई रिलेटिव है, या फिर इनका कोई फ्रेंड है पॉलिटिक्स से रिलेटेड, ठीक है, या फिर ऐसा दिख रहा है कि दोस्त लोग इनके सही नहीं है। हम्म डेफिनेटली फ्रेंड्स दोस्त वो सही नहीं दिख रहे मुझे यहाँ पर, थोड़ा सा है इनका ना फायदा उठाने वाले लोग, या डेफिनेटली सेवन ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है, ऐसा दिख रहा है कि आ, काफी लड़ाई झगड़े रहते हैं इनके दोस्तों से, ज्यादा ज्यादा दोस्त तो बनाते नहीं है, पर जितने भी हैं थोड़े से हैं, सही नहीं है, दोस्त लोग सही नहीं है, जो गलत इन्फ्लुएंस करते हैं, गलत गाइडेंस देते हैं, गलत चीजों में बढ़ाते हैं, समझ रहे हो। एक ऐसे लोग नहीं होते जो गलत चीजें बताते हैं दूसरों को ताकि उस वो गलत पाथ पे चले, तो ऐसे लोग हैं डेफिनेटली।
पर कहीं ना कहीं आपके जो क्रश है ना वो समझ पाते हैं कि हाँ यार ये बंदे सही नहीं है या ये बंदियाँ सही नहीं है, थोड़ा सा, अम, दूरी बना के रखते हैं क्योंकि फील किया है। या फिर, अ, हो सकता है जैसे मैंने बोला ना, फैमिली, फैमिली में भी हो सकता है ये चीजें, ठीक है, फैमिली में भी हो सकते हैं। या तो ऐसा है कि आपके क्रश ऑलरेडी मैरिड हैं या फिर उनकी वाइफ के हो सकता है या हस्बैंड के, ठीक है, कि उधर कोई पॉलिटिक्स वाले हैं, पॉलिटिकल, अ, में है लोग जो जबरदस्ती इनको कनेक्शन में बाँध के रखा है, जबरदस्ती रिश्ते में बांधा है, ऐसी भी एनर्जी मुझे दिख रही है, ठीक है। इनर वॉइस का कार्ड क्यों है यूनिवर्स यहाँ पर? इनर वॉइस का कार्ड क्यों है? अगर, अ, सपोज अगर ये है ऐसे शादीशुदा है तो ठीक है, जरूरी नहीं है हर किसी से मैच करें, जिनके साथ जो रीडिंग जो चीजें मैच करें वही रखिए, रेजोनेट करें, बाकी को let go कर दीजिएगा, ठीक है। जनरल रीडिंग है वैसे भी। टेन ऑफ कप्स का कार्ड क्लियरफाई किया है इनर वॉइस को, तो इनके दिल में है आपके लिए ढेर सारा प्यार, ढेर सारी फीलिंग्स। देख रहे हो यहाँ पर डॉ-, दो डॉल्फिन है जो कि एक दूसरे को ना एक्सप्रेस नहीं कर रही हैं या कर रहे हैं, पर साथ में रहना चाहते हैं। दोनों के दिल में बहुत प्यार है, बहुत इमोशंस है, इनके दिल में भी ये आपके साथ रियूनियन चाहते हैं, हैप्पी फैमिली चाहते हैं, मैरिज चाहते हैं, लॉन्ग टर्म कनेक्शन चाहते हैं, या डेफिनेटली स्टेबिलिटी चाहते हैं, आपको सिक्योरिटी देना चाहते हैं, अबंडेंस। बहुत केयरिंग है, बहुत केयरिंग है। इनको आपके साथ जो फील होता है ना वो डेफिनेटली कहीं भी फील नहीं होता, पर कर भी नहीं पा रहे हैं। एक बर्डन सा मुझे दिख रहा है, फैमिली का बर्डन, कुछ बर्डन है, मतलब काम का बर्डन, बर्डन सा दिख रहा है, किसी की रिस्पॉन्सिबिलिटी है, इसी वजह से ये थोड़ा सा ऐसा दिखाते हैं ना, थोड़ा सा आसपास का एरिया ना काफी ज्यादा नेगेटिव दिख रहा है, तो थोड़ा सा ईगो दिखाते हैं। अपनी फी-, फीलिंग्स को नहीं ये छुपाते हैं, अपनी फीलिंग्स को ये दबाते हैं। ऐसा दिख रहा है कि दिल में इतनी ज्यादा फीलिंग्स, इतने ज्यादा इमोशंस हैं जो कि ये कंट्रोल करके रखते हैं। भाई गलत बात है, एक्सप्रेस करना चाहिए पर करते नहीं है, दबा के रखा है। यहाँ पर मुझे टॉरस, विर्गो, कैप्रिकॉर्न, वृषभ, कन्या, मकर राशि, कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसेस, कर्क, वृश्चिक, मीन राशि दिख रही है इनकी, ठीक है। द बर्डन का कार्ड क्यों है? द बर्डन क्यों है यूनिवर्स यहाँ पर? मेरे व्यूअर्स के पार्टनर इतने, इतने बर्डन में क्यों है इनके क्रश? गाइड कीजिए। ओवर बर्डन, बर्डन वाली एनर्जी निकल के आ रही है, बहुत बर्डन है। यहाँ पर है थ्री ऑफ पेंटिकल। डेफिनेटली इनके आप दोनों के बीच में ना कोई थर्ड पर्सन है, फैमिली है या कोई है जहाँ पर बर्डन फील कर रहे हैं, जो अपने हिसाब से चला रहे हैं, या मैरिड है या कहीं शादी फिक्स हो गई है आपके क्रश की, या हो सकता है कोई थर्ड पर्सन की एनर्जी दिख रही है कि जिस वजह से बर्डन, क्योंकि थ्री ऑफ पेंटिकल्स है, करियर भी हो सकता है यहाँ पर बर्डन महसूस कर रहे हैं, नहीं अपने हिसाब से नहीं, मन तो करता है कि आपको प्रपोजल दे दें, एक्सप्रेस करें, आपके साथ रहें कनेक्शन में, रिश्ते में, पर क्या है ना, यहाँ पर बर्डन है जिस वजह से ये एक्सप्रेस नहीं कर पाते हैं, एक्सप्रेस करते करते रुक जाते हैं, आपको ऐसा फील कराते हैं। डेफिनेटली प्रॉब्लम बहुत है, बहुत स्ट्रगल कर रहे हैं करियर में, पैसा कमाने के लिए बहुत स्ट्रगल सा दिख रहा है, बहुत स्ट्रगल है। देखो एट ऑफ कप्स, यहाँ पर एट ऑफ पेंटिकल्स। मुझे ऐसा दिख रहा है ना, कहीं ना कहीं आपके क्रश की कुंडली में शनि, शनि वक्री है, या फिर शनि यहाँ पर, हाँ, इनको लेट, या तो इनका एट सेवनटीन ट्वेंटी सिक्स नंबर का बर्थ हुआ है, क्योंकि ऐसा दिख रहा है कि शनि से रिलेटेड तो है, इनकी कुंडली में है शनि और सही पोजीशन में नहीं है, जो इनको डिले कराता है, जो इनको हार्डवर्क करा, करना पड़ता है, इनको जैसा ये है ना, इनको रिजल्ट नहीं मिलते। वैसे बहुत मेहनत करने के बाद भी जिस मुकाम पे इनको पहुंचना चाहिए, क्योंकि काफी नॉलेजेबल इंसान है ये, मुझे ऐसा दिख रहा है काफी नॉलेजेबल है, पर उस हिसाब से नहीं इनका करियर है जिस हिसाब से इतने नॉलेजेबल हैं, तो डिसअपॉइंट होते हैं, डिसअपॉइंटमेंट दिख रही है। इसीलिए ना, क्योंकि लाइफ में कुछ भी अच्छा नहीं है, कुछ भी ठीक नहीं है, तो वो कैसे आपकी तरफ बढ़ते हैं, कैसे आपको एक्सप्रेस करते हैं, या कैसे कनेक्शन में आने की सोचते हैं, क्योंकि कुछ सही नहीं है। जब खुद की लाइफ में कुछ भी सही ना हो तो वो सामने वाले को कैसे बताए कि मेरे दिल में क्या है, फीलिंग्स है फॉर श्योर, पर लाइफ ही ठीक नहीं है, करियर ही ठीक नहीं है, क्या करें, कैसे बताएं। यूनिवर्स divine एंजल्स, यहाँ पर द क्रिएटर का कार्ड क्यों है, द क्रिएटर यहाँ पर क्यों है, गाइड कीजिए। यहाँ पर द क्रिएटर का कार्ड क्यों है? एट ऑफ कप्स, देख रहे हो, इस सिचुएशन से निकलना चाहते हैं, अपनी प्रॉब्लम से निकलना चाहते हैं, पर निकल नहीं पा रहे हैं। बहुत, अ, ऐसा दिख रहा है कि जैसे कार्मिक साइकिल इनके लाइफ में चली आ रही है, रिलेशनशिप से या, अ, करियर से बहुत प्रॉब्लम ऐसा दिख रहा है कि हो सकता है इनके ऑफिस में, काम में, या जो भी काम करते हैं वहां पर भी चीजें सही नहीं है, काफी लोग इनके खिलाफ हैं, नेगेटिव हैं, या डेफिनेटली नहीं है सही। दिल में तो बहुत फीलिंग्स है, आप भी हो सकता है इनके साथ काम करते हो, आप देख पाते होगे दिल में कितना प्यार है इनके, आपको प्रपोजल देना चाहते हैं, बहुत दिल के बहुत साफ इंसान है, पर कुछ कर भी नहीं पाते हैं। देख रहे हो, इंट्यूशन आती है इनको कि हाँ उसके साथ कनेक्शन में आना चाहिए, और इंट्यूशन इनकी ये भी कहती है कि आप एक राइट पर्सन हो, आपके आने से ना इनका लक इनहेंस हो जाएगा, आ-, आप एक ऐसा लकी चार्म जैसा ये आपको देखते हैं, ठीक है, पर सराउंडिंग इनकी सही नहीं है, एंजाइटी होती है, डर भी लगता है कि कैसे बताऊं, कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग भी है आपको लेकर। ऐसा दिख रहा है कि कुछ इनको ऐसा लगता है ना कि आपका या तो कोई, कोई रिलेशनशिप है या फिर आप किसी के साथ हो, हो सकता है आप मैरिड हो, ये भी हो सकता है, तो आप वहां खुश हो, मतलब कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग है इनको, ठीक है, ऑब्स्टिकल्स हैं इनकी लाइफ में, हम्म, बहुत ऑब्स्टिकल्स हैं, बहुत, मतलब कम भी नहीं दिख रहे हैं, बहुत ज्यादा। इंटेंसिटी का कार्ड क्यों है यूनिवर्स, यहाँ पर इंटेंसिटी का कार्ड क्यों है?
यहाँ पर टू ऑफ पेंटिकल्स, देखो आपके लिए फील तो बहुत ज्यादा करते हैं, ये इंटेंस फीलिंग है, पर ना कहीं ना कहीं बैलेंस नहीं बना पा रहे हैं, कहीं ना कहीं आपको एक्सप्रेस नहीं कर रहे हैं, क्योंकि इनकी लाइफ बहुत जगल कर रही है, इनकी लाइफ स्टेबल नहीं है, इनकी लाइफ में बहुत ज्यादा प्रॉब्लम्स दिख रही है। पर हाँ, आप दोनों का पास्ट लाइफ कनेक्शन है, टू ऑफ कप्स का कार्ड दिख रहा है, आपसे बहुत प्यार करते हैं ये, बस आप ही को देखते हैं, आपको देखकर इनकी लाइफ में थोड़ी सी पॉजिटिविटी आती है, बस देखकर ही आप कहीं ना कहीं इनको हील करते हो, इनको ऐसा फील होता है, ठीक है। एक हैप्पी कपल की तरह आपके तरफ के साथ रहना चाहते हैं, आप इनके soulmate हो सकते हो, ठीक है। हार्मनी चाहते हैं बेसिकली, आप मतलब आप ही को देखते रहते हैं, एक अच्छी लाइफ होती काश, इनको ऐसा दिमाग में चलता है, एक अच्छी लाइफ होती है इसके साथ, काश काश हम दोनों के बीच में सब कुछ अच्छा होता, काश आ, हम दोनों एक दूसरे के लिए बने होते, क्योंकि वैसे तो बने हो आप दोनों, सोलमेट्स हो, पर इनको ऐसा लगता है काश हम लोग रिलेशनशिप में होते, ये आपको खुश रख पाते। आप ये देखो द मून, पर चीजें ऐसा लगता है कि ये तो बस सोच, ये सोच ही है इनकी, इनको ऐसा लगता है बस मेरे ख्यालों में ही ये चीजें हैं, पर ये कभी रियलिटी नहीं होगी, इनको इतनी ज्यादा नेगेटिविटी है। देख रहे हो यहाँ पर राइपनेस का कार्ड क्यों है यूनिवर्स, यहाँ पर राइपनेस का कार्ड क्यों है? हम्म, डर लगता है, बिछड़ने का डर, आ, ऐसा लगता है कि पता नहीं कभी ये रिश्ता बने ना बने या टूट जाए, वो भी डर लगता है, क्योंकि द टावर का कार्ड है जो कि दिखा रहा है कि ब्रेकडाउन, टूटना, पेन, ठीक है। इनको ऐसा लग रहा है टूट सकता है, या आप मना कर सकते हो, आप डिना मना कर दोगे नहीं, क्योंकि इनमें कुछ बात ही नहीं है, क्यों आप इनको मतलब अपनी फीलिंग्स बताओगे, इनको ये सब फील होता है। पर हाँ, पर प्यार बहुत है, जो भी हो ना प्रॉब्लम, ऐसा दिख रहा है कि क्योंकि कितने बार किंग ऑफ कप्स का कार्ड आपने देखा आया है, आज किंग ऑफ कप्स और बॉटम से व्हील ऑफ फॉर्चून, जो कि मुझे दिखा रहा है ना कि ये अच्छा समय, ये जितनी प्रॉब्लम्स है उनका एंड जरूर होगा, आज नहीं तो कल। और ये आपको प्रपोजल भी देंगे, कप ऑफ love देंगे, एक रोमांटिक कनेक्शन और अफेक्शन आप दोनों के बीच में बहुत स्ट्रांगली दिख रहा है आने वाले समय में, ठीक है। किसी के लिए चौदह हफ्ते हो सकते हैं, किसी के लिए एक साल पूरा हो सकता है, टाइम लगेगा लेकिन, ओके। तो यस गाइस, यहाँ पर मुझे यहाँ पर 18 नंबर, 9 नंबर, 10 नंबर, यहाँ पर 3 नंबर, 8 नंबर, 16 नंबर बहुत इंपॉर्टेंट दिख रहा है, ओके। तो ये थी आज आप लोगों की रीडिंग। रीडिंग पसंद आए लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिएगा, कमेंट और शेयर भी कीजिएगा, okay. Bye, thanks for watching, take care guys.